दोस्तों, हर हफ्ते की तरह मंगलवार की शुरुआत करेंगे अपने पचास डॉलर के विनर के साथ। क्राइटेरिया आपको पता है, हर वीडियो पर जो कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, उनको हम मंगलवार के दिन अनाउंस करते हैं। बहुत बहुत बधाई। शुरू करते हैं दोस्तों। ये वीडियो आम वीडियो नहीं है, ये वीडियो एक ऐसी वीडियो है जिसने फॉरगेट अबाउट कि तीन चार परसेंट का करेक्शन आया या सोलाना बीस परसेंट गिरा, डॉज कॉइन पंद्रह परसेंट गिरा, जो भी है वो अलग बात है। बट ये जो लड़ाई है क्लैश ऑफ टाइटन्स, ये ना केवल FTX टोकन के लिए बल्कि पूरी क्रिप्टो इंडस्ट्री के लिए बहुत खतरनाक है, क्योंकि दो सबसे बड़े बिलियनर्स जिनके पास दो सबसे बड़ी एक्सचेंजेस हैं, उन्होंने अपने सींग फंसा लिए हैं और ये चीज़ बहुत ज़्यादा अगली हो सकती है। तो प्लीज़ गौर से इस वीडियो को सुनिएगा। अगर आप अर्थशास्त्र के विद्यार्थी नहीं भी हैं, अगर आप क्रिप्टो में ज़्यादा इन्वेस्टेड भी नहीं हैं, तो भी आपके लिए केस स्टडी समझने के लिए आएगी कि कैसे दो लोगों की ईगो जो है वो इंडस्ट्री को डिस्ट्रॉय कर सकती है। पूरी वीडियो देखिएगा। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। आप पचास डॉलर जितना अलग बात है, बट अगर आपको कंटेंट पसंद आएगा, विच मेरी गारंटी है, ऐसी वीडियो बहुत कम आपको देखने को मिलेगी, बिल्कुल डिटेल्ड। पहले दो मिनट बिताते हैं। बिटकॉइन में छोटा मोटा ये क्रैश नहीं है, डोंट लुक एट इट कि हम बीस हज़ार से उन्नीस हज़ार चले गए। बिटकॉइन का मोमेंटम ब्रेक हो गया है। बिटकॉइन यहाँ पर पाँच नवंबर को, यानी कि दो तीन दिन पहले ही बाईस हज़ार पाँच सौ से ऊपर था दोस्तों, और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साढ़े दस परसेंट गिरा है। पर मैं यहाँ पर वो परतें टटोलूंगा इस वीडियो में अगले दस मिनट में, जो ये दर्शाती है कि बिटकॉइन को अपने रिसेंट लो से भी नीचे ले, लेके जाया जा सकता है अगर इनकी लड़ाई जारी रही, जो अभी केवल चौबीस घंटे पहले शुरू हुई है मात्र। <clears throat> तो बिटकॉइन ने हमारा ऑरेंज बॉक्स एटलीस्ट बचा के रखा। टेक्निकल्स की बात करें तो हम अभी भी सुरक्षित हैं, पर ये फाइट बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकती है, क्योंकि जो उनकी लेटेस्ट ट्वीट्स हैं, जो उनकी लेटेस्ट जेस्चर्स हैं, वो ये दिखा रहे हैं कि वो लोग लीवरेज यूज़ कर सकते हैं, कर रहे हैं एक दूसरे के टोकन्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए। FTX Binance टोकन को डिस्ट्रॉय करने के लिए और बाईनैंस FTX को, और साथ ही साथ जो पैनिक क्रिएट हुआ है जिसके कारण लोगों ने भर भर के FTX एक्सचेंज से अपने टोकन निकलवाए हैं, जिसके बारे में कल भी मैंने हल्के से बात कर थी, आज डिटेल में बात करेंगे। उसके चक्कर में मुझे पर्सनली क्या नुकसान हुआ, हमारी जो एक बॉट हमारी जो बॉट ट्रेड था वो अपना स्टॉप लॉस हिट कर गया। उन्नीस हज़ार पाँच सौ का हमारा स्टॉप लॉस था, तो वो स्टॉप लॉस हिट करके वो ट्रेड क्लोज हो गया। बाकी पांच बॉट्स हमारी चल रही हैं, छठी लेटेस्ट वाली बॉट जो है वो माइनस तीन परसेंट के प्रॉफिट पर क्लोज हो गई है। <clears throat> अब यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों, ये लड़ाई है क्या एग्जैक्टली। FTX का टोकन जो है वो बुरी तरह से गिरा है, क्योंकि मार्केट क्या एक्सपेक्ट कर रही है, एलामेडा कंटेजियन। एलामेडा क्या है? एलामेडा जो है एक रिसर्च इन्वेस्टमेंट कंपनी है, क्रिप्टो इन्वेस्टमेंट कंपनी है जो FTX ओन करता है। अब FTX और एलामेडा के कारण और लोगों को क्या नुकसान होगा इसके बारे में बात करते हैं। फिलहाल FTX टोकन जो काफ़ी दिनों से, काफ़ी दिनों से नहीं, पिछले कल पूरे दिन बाईस डॉलर के आसपास था, बीस का उसका बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था, कोविड लो था, वो उसने ब्रेक कर दिया। लोग ऐसी आपत्ति कल से करने लगे थे। कल आप देखिए साढ़े सात बजे यूएस टाइम के हिसाब से कि विड्रॉल रुक गए हैं। और अगर आप देखें लॉग भी जो FTX का ऑफिशियल वॉलेट नंबर है उससे केवल छोटे विड्रॉल्स निकल रहे हैं, चार सौ डॉलर्स, नौ डॉलर, मतलब शर्म आ रही है देख के मुझे कि जिन लोगों के पास बड़े अकाउंट हैं वो लोग ट्वीट कर रहे हैं, जिनके हज़ार, दो हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख डॉलर की इन्वेस्टमेंट है, वो क्लेम कर रहे हैं ट्विटर पे कि हम एक घंटे से वेट कर रहे हैं, मैं FTX से विड्रॉ नहीं करा पा रहा हूँ। ऐसे टाइम पे पैनिक होता है। कल मैंने समय से काफ़ी आगे रह के आपको वार्निंग दे दी थी, आज लोग ट्विटर पे एक्सप्रेस कर रहे हैं और बाकी लोग जिनके अकाउंट हैं यूएस में वो लोग पैनिक होकर अभी निकलवाएंगे। और ये एक रिपल इफेक्ट है, जितने ज़्यादा लोग निकालेंगे, ये एक चेन रिएक्शन है, उतना ज़्यादा इनके पास फंड रुकता रहेगा। अब यहाँ पर बात करते हैं कि हुआ क्या। अब सीजी जो बाईनैंस के फाउंडर है, जिन्होंने FTX में भी इनिशियली इन्वेस्टमेंट करी थी, FTX equity last year, Binance received 2.1 billion dollar जो कैश मिला था ड्यू टू रिसेंट रेवलेशन कि FTX का बुरा हाल होने वाला है। अब ये इन्होंने ट्वीट शुरू करी है, इससे एक लड़ाई शुरू हो गई 6 नवंबर से। क्या हुआ ऐसा सीजी को, बाईनैंस के फाउंडर को, जिन्होंने FTX में इनिशियली इन्वेस्ट किया था और वो अब FTX के ऊपर उंगली कर रहे हैं। वैसे अगर आप देखें तो उनकी ट्वीट के बाद ही 7 नवंबर को अगर हम देखें यूएस टाइम के हिसाब से थ्री ए एम आठ नवंबर के बाद ही FTX क्रैश हुआ है। तो ये माना जा रहा है कि बाईनैंस के इस फाउंडर ने ट्वीट की इसलिए, और FTX के तो फाउंडर ये भी ब्लेम, ब्लेम, ब्लेम लग, ब्लेम लगा रहे हैं कि आपने लीवरेज शॉर्ट करके FTX को डाउन करने की कोशिश करी है। परतें खोलते हैं, समझते हैं। अब यहाँ पे किसी भाई साहब ने दो ट्वीट्स का कंपैरिजन किया है कल की ही। सैम बैंकमैन फ्रीड जो कि FTX के फाउंडर, उन्होंने कहा हमारा कंपटीशन हमारे साथ फॉल्स रूमर करके हमें गिरा रहा है, जिसका उदाहरण आपने देखा। अब सीजी को क्यों सडन है, मैं आपको यहाँ पे प्रूव करता हूँ। A competitor try to go after us with political lobbyist. अब मैं आपको कल की वीडियो गौर से देखिए, मैंने समय से पहले आपको एक चीज बताई थी बहुत डिटेल में। सैम बैंकमैन फ्रीड और FTX were the largest funder of Joe Biden, जो कि यूएस के प्रेसिडेंट है, उनका दो साल पहले का जो कैंपेन था, presidential campaign, they were the second largest funder after JP Morgan. तो ये कह रहे हैं कि हमारा कंपटीशन उसने पॉलिटिकल लॉबी यूज करके बाईनैंस को शट डाउन करने की कोशिश की थी। और आप अच्छे से जानते हैं बाईनैंस, बाईनैंस को यूएस में बहुत ट्रबल हुआ था, बाईनैंस यूएस में बैन भी हुआ था। ये दो, दो दोस्त जिन्होंने साथ मिलके एक शुरुआत करी थी, FTX काफ़ी आगे निकल गया ऐसा माना जा रहा है, जि-, जैसे कि बाईनैंस ने एंटिसिपेट किया था, और वो इतना आगे निकल गया कि एक तो वो बाईनैंस के लिए खतरा बन रहा है FTX, दूसरा, दूसरा FTX जो है वो भी मेलिशियस चीज़ें यूज़ कर रहा है। मैं आपको ये भी बताता हूँ, यहाँ पे भी प्रूव करूंगा। फिलहाल सैम बैंकमैन फ्रीड का कहना है कि हमारे पास इनफ मनी है, जो कि हर एक डूबती हुई नैया का कैप्टन कहेगा कि भैया हमारे पास इनफ लाइफ बोट्स हैं, हमने क्लाइंट्स की एसेट्स को री इन्वेस्ट नहीं किया है, हमने लीवरेज ट्रेडिंग नहीं किया है, आपके बिटकॉइन को लेके उसको गिरवी नहीं रख के कैश नहीं उठाया, वगैरह वगैरह वगैरह। हम हैवीली रेगुलेटेड हैं, हमारे पास एक बिलियन से ज़्यादा कैश है।
इस पे मैं ट्रस्ट करूंगा कि नहीं? मैं तो नहीं ट्रस्ट करूंगा। मैंने आपको कल भी कहा था, अगर ये सच भी है, इनके पास पैसा है भी, तो भी हम अपने पैसों को वॉलेट में क्यों ना डालें, FTX में क्यों पड़ा रहने दें, किसी और एक्सचेंज में डाल दे कोई बात नहीं, उसमें भी वैसे रिस्क है, बट वॉलेट में क्यों ना डालें, FTX में क्यों रखा रहने दें। अब वो ये भी कह रहे हैं कि मैं चाहूंगा कि बाईनैंस के जो CZ हैं, फाउंडर हैं, वो वर्क टुगेदर करें हमारे साथ इकोसिस्टम को बचाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे क्या एक तरह से इशारा कर रहे हैं कि अगर ये चीज़ ऐसी चली, FTX का पतन हुआ, तो ना केवल FTX को नुकसान होगा, पूरी क्रिप्टो इंडस्ट्री, बिटकॉइन गिरेगा, क्योंकि लोग अगर बिटकॉइन विड्रॉ नहीं कर पाएंगे FTX से, एथेरियम विड्रॉ नहीं कर पाएंगे, तो चीज़ें फटेंगी, राइट। अब ये क्या कह रहे हैं भाई साहब, इन्होंने कहा कि I was out with a friend yesterday, when the topic of whale alerts came in, following the principle I decided to be transparent. अब ये कह रहे हैं कि देखो मेरा मकसद जो है ना FTX को डुबाना नहीं है, मैंने लार्ज विड्रॉल्स देखे इसलिए मैंने लोगों को वार्न किया। अब ये ये भी वार्न कर रहे हैं, दे का मतलब FTX है, they have और will have to buy 580 million BNB। अब इनका क्या कहना है कि FTX के कस्टमर्स ने FTX exchange के अंदर 580 मिलियन डॉलर के बाईनैंस टोकन रखे हुए हैं और इनके हिसाब से FTX के वॉलेट के अंदर बाईनैंस जीरो है। अब वो कह रहे हैं कि अब अब आप खुद ही बताइए, अगर आप FTX के यूजर हैं तो आप बाईनैंस कैसे विड्रॉ करेंगे, FTX के पास तो बाईनैंस है ही नहीं। अब ये आग में घी डाल रहे हैं CZ भाई साहब। अब ये भाई साहब क्या कह रहे हैं, ये तो S B F Sam Bankman Fried कह रहे हैं कि मैं तो चाहता हूं कि मैं काम करूं, बट लोग क्या कह रहे हैं कि भैया तुम्हारी लड़ाई के चक्कर में ना तुम आपस में बात करोगे, ट्विटर पे लड़ाइयाँ कर रहे हो, एक दूसरे को शॉर्ट कर रहे हो, एक दूसरे को धमका रहे हो, एक दूसरे के कस्टमर को गुमराह कर रहे हो। इस पूरी जद्दोजहद में कस्टमर पैनिक होके विड्रॉ कर लेगा। अब हम थोड़ा सा और हिस्ट्री में जाते हैं, प्लीज समझिएगा, यहाँ पर हम यहाँ पे हिस्ट्री में जाते हैं। बाईनैंस के ऊपर अटैक हुआ था, बाईनैंस फ्यूचर्स के ऊपर, राइट। अब किसी भाई साहब ने, सीजी ने खुद ही कहा था कि बाईनैंस के फ्यूचर्स के ऊपर अटैक हुआ है, no one was liquidated, as we use the index price not the future price for liquidation, only the attacker lost a bunch of money and that was that. <coughs> अब यहाँ पे इन्होंने क्या बोला था कि हमारी जो अटेम्प्ट हुए हैं ये हमारे किसी कॉम्पिटिशन ने किए हैं। The attacker is a well known account that trades with Binance and started their own future exchange a few months ago. This was the second attempt. अब मैं आपको बता दूं, सोलह नवंबर, सोलह सितंबर ये दिन था दो हज़ार उन्नीस, और FTX ने अपना फ्यूचर्स केवल उससे दो महीने पहले शुरू किया था, दो या तीन महीने पहले। अब आप लगा लीजिए, CZ Binance ने एलिगेशन लगाया था कि FTX उनको हैक करने की, उनके फ्यूचर्स को क्रैश करने की कोशिश कर रहे हैं 2019 में, इनकी पुरानी राइवलरी है, राइट। अब एक और भाई साहब कह रहे हैं, remember when Sam used FTT collaterals to short YFI। Sam Bankman Fried ने FTT को अपने खुद के टोकन को कोलैटरल रख के YFI नाम के टोकन को क्रैश करने की कोशिश की थी। अब YFI token का सीधा सीधा बाईनैंस के CZ से लिंक है, उनका खुद का उसमें बड़ा इन्वेस्टमेंट है। अब ये बहुत पुरानी परतें खुल रही है कि कैसे दोनों ने एक दूसरे को पास्ट में डुबोने की कोशिश की है। खासकर FTX के सैम बैंकमैन फ्रीड ने बाईनैंस को क्रैश करने की, हैक करने की, शॉर्ट करने की, उनके इन्वेस्टमेंट्स को तबाह करने की पास्ट में कोशिश करी है। अब आज CZ जो है बाईनैंस के बहुत स्मार्ट है। आज उन्होंने देखा कि पैसा FTX के पास कम है, राइट, और बाईनैंस के पास ज़्यादा है, तो आज बाईनैंस का अपर हैंड है। अब यहाँ पे ये ट्वीट देखिए इन भाई साहब की 30 अक्टूबर की। अब ये इससे आपको पता चलेगा सैम बैंकमैन फ्रीड कितने करप्ट इंसान है। मैं वैसे किसी की साइड नहीं ले रहा हूँ, बट इन्होंने क्या था, बाईनैंस को टैग करके सीजी जो फाउंडर ऑफ बाईनैंस है, excited to see him wrapping the industry in DC going forward, is he allowed to go in DC? DC is Washington DC, यानी कि जहाँ पे वहाँ की दिल्ली है, वहाँ की सरकार जहाँ बैठती है। तो ये क्या कह रहे हैं, सैम बैंकमैन फ्रीड कह रहे हैं CZ Binance, क्या तुम दिल्ली में, मैं, मैं, मैं उदाहरण के तौर पे बोल रहा हूँ, क्या तुम यूएस की कैपिटल में अपनी पैंट जमा पाओगे? कहने का मतलब है क्या तुम वहाँ के आ, जो लॉबिस्ट हैं, वहाँ की जो सरकार है, उनसे अपने आप को अनबैन करवा पाओगे? अब इस पे तो कोई भी चढ़ेगा। अब इस पे इसके जवाब में वो क्या भाई साहब बोल रहे हैं, बाईनैंस के पास आठ बिलियन डॉलर ईथ हैं भाई साहब, आप अपनी अप, अपनी तमीज़ से काम करो, आपके पास तो चवन्नी भी नहीं है, हमारे पास आठ बिलियन डॉलर के ईथ पड़े हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ और आपको बताता हूँ, एलामेडा ने डंप किया था बी I T token को, बाईबिट, बाईबिट के साथ हम भी काम करते हैं। और आप देखें कल, अब एलामेडा रिसर्च जो FTX की एक इन्वेस्टमेंट आर्म है, वो इतने बुरे समय के बावजूद भी बाईबिट के टोकन को शॉर्ट कर दिया। अब आप कहेंगे बाईबिट से इसका क्या लेना देना, मैं आपको बताता हूँ जरा, रुकिए जरा। तो बाईबिट जो है, बाईबिट का FTX के साथ करार है, दोनों के टाइप है कि 100 मिलियन बाईबिट टोकन एक्सचेंज हुए थे, 3 मिलियन FTT token. ये इनका कॉन्ट्रैक्ट है आपस में, इनका एक डील है। जब इन्होंने बाईबिट शुरू की थी तो FTX के साथ एक डील थी और ये कहा था public commitment not to sell each other's token for three years. इन्होंने कहा था हम एक दूसरे से कमिटमेंट करते हैं, हमारा जेवी हुआ है, इन्वेस्टमेंट हुई है, जो भी है, 3 साल तक एक दूसरे का टोकन नहीं बेचेंगे। बट अलामेडा रिसर्च जो कि FTX का ही पार्ट है, उन्होंने 4 million Bybit token, BIT token जो है 1.6 मिलियन के उन्होंने बेच डाले। डेफिनेटली उनके पास प्रेशर है कस्टमर्स का। अब देखिए जो बेंजो जो है सीईओ बायबिट, इन्होंने कहा F B I, Sam Bankman Fried S B F ने प्रॉमिस किया था कि वो हम डंप नहीं करेंगे। अब जो बायबिट है इसके अंदर बाइनेंस की इन्वेस्टमेंट भी है। अब यहाँ पे देखिए लड़ाई इतनी ज़्यादा पर्सनल हो गई है, माफ चा-, माफ़ी चाहूँगा मैं थोड़ा सा वीडियो को लंबा खींच रहा हूँ। अब आप देखिए इसमें बायबिट भी घसीटा जा रहा है, अलामेडा रिसर्च भी घसीटी जा रही है, इथेरियम भी घसीटे जा रहे हैं, राइट, FTT token भी घसीटा जा रहा है, BNB भी घसीटा जा रहा है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें मैं आपको, मैं I can go on and on, मैं वीडियो को थोड़ा सा यहाँ पे कट शॉर्ट करूंगा। समरी क्या है दोस्तों, ये लड़ाई जल्दी रुकनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली इन दोनों के बीच में कोई मीडियोकर नहीं है, इन दोनों की ईगो पहाड़ पर है और इसका खामियाजा मैस विड्रॉल के कारण किसी भी टोकन के ऊपर आ सकता है, बिटकॉइन के ऊपर, एथेरियम के ऊपर, और इसके कारण जो अच्छे टोकन है FTT जैसे या सोलाना जैसे, जिनका डायरेक्ट एक्सपोजर इन कंपनियों के साथ, उनके डंपेज में आ सकता है। कल की वीडियो में मैंने स्पष्ट किया था, हमारे जैसे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इन चीज़ों से डरते नहीं है। मैंने आपको कहा था मैं तो चाहूँगा कि सोलाना बीस डॉलर का आके गिरे और मैं सोलाना खरीदूं। लकीली कल सोलाना पच्चीस चौबीस डॉलर तक भी गया था, जैसे मैं देख पा रहा हूँ। मेरे बाय ऑर्डर नहीं एग्जीक्यूट हो पाए, बट मैं चाहूँगा ये लड़ाई और चले। मैं माफ़ी चाहूँगा उन लोगों से जिनको टेम्प्रेरी पेन होगा इस चक्कर में, क्योंकि इन सब, ये सब चीज़ें मैंने बहुत देखी हैं। वापस से बिटकॉइन पच्चीस हज़ार चौबीस हज़ार या बाईस हज़ार डॉलर दस पंद्रह दिन में चला जाएगा, बट आपको बाइंग करने का बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलता है। जैसे मेरी निगाह में मैं बहुत समय से कोशिश कर रहा हूँ सोलाना चौबीस बीस डॉलर पे खरीदने के लिए, पिछले दो साल में मुझे अवसर नहीं मिला। हालांकि जो लोग मुझे काफ़ी टाइम से फॉलो करते हैं वो जानते हैं हमने सोलाना बहुत चीप प्राइस पे, इससे भी कम पे खरीदा हुआ है, but Solana is is Solana. मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, आप मेरा भाव समझ गए हैं। इनफैक्ट FTX भी बुरा टोकन नहीं है, बट अगर आप सही समय पर खरीदें। कोशिश करूंगा कल थोड़ी सी रिसर्च करके FTX के भी आपको एंट्री पॉइंट्स बताऊंगा, बट बच के रहें दोस्तों। शॉर्ट टर्म में ज़्यादा वेट करें, ज़्यादा एक्सपोजर मत लें। लीवरेज एक्सपोजर तो कभी मत लें। ऐसे टाइम पर रेसिपी होती है लीवरेज्ड लिक्विडेशन की, तो और वैसे भी इससे बढ़िया टाइम नहीं है वॉलेट में मूव करने का आपका पैसा। अगर आपको लेजर नहीं खरीदना है, पैसा नहीं खर्च करना है, मैं बोलूँगा आप सिंपल फ्री वॉलेट खरीदिए, ट्रस्ट वॉलेट, मेटामास्क, अपने कॉइन्स वॉलेट्स में रखिए ताकि आपका पैसा सिक्योर रहे। कल को कोई और भी एक्सचेंज लिक्विडेट हो सकती है। FTX के लिए मैंने नहीं सोचा था दोस्तों कि FTX exchange का ये हाल होगा, और अभी तो मुझे लग रहा है शुरुआत है, है ना। तो किसी भी एक्सचेंज, कोई भी OKX, Bybit, किसी का भरोसा नहीं है, है ना। थोड़ा सा अपने पैसे सेफ में रखें, अपने टोकन सेफ में रखें, एक्सचेंजेस पर ज़्यादा एक्सपोजर मत लें। दोस्तों फिर से मुबारक हो जो आज की विनर है। अगर आप भी पचास डॉलर जीतना चाहते हैं तो आपको सिंपल सी एक आज का सवाल आज की वीडियो से संबंधित ही होगा। जैसे मैंने कहा, इस पूरे क्रैश से अगर कोई फ़ायदा हम उठा सकते हैं तो सोलाना को बीस डॉलर से नीचे और FTX को, जो कि एफ टी टी टोकन है, इनका जो नेटिव टोकन है, उसको भी अच्छे डिस्काउंट पर, जो इस समय पंद्रह डॉलर पे चल रहा है। क्या आपको लगता है कि FTX दस डॉलर के नीचे और सोलाना बीस डॉलर के नीचे आएगा? अगर आएगा तो हाँ और ना, अपना सही जवाब, अपनी कन्विक्शन जो भी डालें, पर निगाह रखें। These are the moments to cherry pick. 2017 में मैंने बिटकॉइन ऐसे ही दो तीन हज़ार डॉलर पे नहीं लिया था। उस उस साल में भी अगर आप देखिए बिटकॉइन आठ हज़ार दस हज़ार भी गया था। इनफैक्ट कोविड क्रैश के समय अगर मैंने और मेरी टीम ने पाँच छः हज़ार डॉलर तक बिटकॉइन भी उठाया है तो वो यही है कि जब बिटकॉइन बीस हज़ार डॉलर से नीचे गिरता है तो आपको टाइम करना है। एफ टी टी टोकन गिरता है तो टाइम करना है, सोलाना गिरता है तो टाइम करना है, वेट करना है। और अगर वो टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, फिर आएगा। Solana below twenty, F T X below ten. जवाब दीजिए अपना, आ, अपना बी यू एस डी एड्रेस डालना मत भूलिए ताकि हम आपको ट्रांसफ़र कर सकें। तब तक अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद, जय हिंद।